नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही खास बात जो बाजू से जुड़ी हुई है और बहुत ही काम की है। जैसे आप डिजाइन का कपड़ा बनाते हैं, जो Blouse का जो पैटर्न होता है डिजाइन का, वो बनाते हैं, तो अधिकतर मैंने देखा है जो Blouse की जो डिजाइन होती है बाजू की, वो सही से नहीं आती है। तो आज मैं, जैसे मैंने पहले बाजू डाली थी और आप लोगों को बहुत पसंद आई थी, तो मैंने सोचा अब की बार फिर ये दूसरा तरीका है कैसे इसको निकालना है। ये देखिए यहाँ पे जो इसकी चौड़ाई होनी चाहिए वो चौड़ाई नहीं है। अब देखिए यहाँ पे तो एक कपड़ा छोड़ा गया है और चौड़ाई है। अब यहाँ पे चौड़ाई नहीं है, यहाँ पे कम है। अब यहाँ पे भी नहीं है क्योंकि इसमें पीछे का पल्ला निकला है। तो इस तरीके का जब आपके पास बाजू का टुकड़ा है तो आप उसको कैसे निकालेंगे, तो आज मैं आपको यही दिखाऊंगी कि इसको हमें कैसे निकालना है। तो देखिए Blouse तो हमने ये सिल लिया है और इसकी ये पाइपिंग निकाली है, यहाँ पे लगी हुई थी तो वो भी हमें बाजू पे लगानी है। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, पहले हम अस्तर की बाजू काटेंगे, वो भी बराबर बराबर हमें अस्तर की बाजू काटनी है। और ये मैंने Blouse तो बना लिया है, अब मुझे इसमें बाजू लगानी है और ये बहुत ही जरूरी बाजू है जो आपके काम आएगी। तो देखिए हमें क्या करना है, जैसे ये हमारे आरोमल हैं तो हम यहाँ पे इंची टेप को इस तरीके से रख लेंगे, इस तरीके से, इस तरीके से रखेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमें कपड़े की चौड़ाई यहाँ पे दस इंच हो रहा है, तो मान के चलिए जैसे हमें दस इंच हो रहा है तो बीस इंच की चौड़ाई चाहिए। और देखिए और एक बार और इसको इस तरीके से नापेंगे तो यहाँ पे देखिए साढ़े नौ इंच हो रहा है। तो यहाँ पे क्या है, मैंने गुंजाइश ज़्यादा ली है इसलिए साढ़े नौ इंच हो रहा है और दस इंच हो रहा है। तो हमें जैसे गुंजाइश के हिसाब से देखना है तो यहाँ पे हमें कपड़े की चौड़ाई दस इंच की चाहिए। देखिए दस इंच हो रहा है। तो अभी हम अगर हम यहाँ पे छोड़ के लगाएंगे तो अठारह इंच की चौड़ाई चाहिए कपड़े की। यहाँ से लगा लें, इसको थोड़ा सा एक इंच छोड़ लें और यहाँ से लगा लें। लेकिन ये Blouse है, उसने बोला है कि गुंजाइश ज़्यादा रखनी है, तो मैंने यहाँ पे दो दो इंच की गुंजाइश रखी है। दो दो इंच की गुंजाइश है तो इसलिए इसकी चौड़ाई ज़्यादा है। तो मैंने पहले अस्तर की कटिंग करनी है, हमें पहले अस्तर की कटिंग करनी है। तो यहाँ पे अस्तर का जो टुकड़ा बचा हुआ है इसमें से हम बाजू निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो ये कपड़े की चौड़ाई है वो है सोलह इंच की, तो हमें कपड़े की चौड़ाई चाहिए बीस इंच। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो टुकड़ा बचा हुआ है इसको जोड़ेंगे। तो हम इसको देखिए यहाँ से इसको डबल कर लेंगे पहले इस तरीके से। तो ये देखिए पहले डबल है, दोनों बाजू का कपड़ा है, ये देखिए दोनों बाजू है। अब इसको हम एक बार और डबल करेंगे तो यहाँ पे हमें चौड़ाई चाहिए दस इंच, तो यहाँ पे दस इंच रखना है। तो देखिए यहाँ पे हमें इस तरीके से चौड़ाई बढ़ानी है। तो देखिए यहाँ पे दस इंच होना चाहिए।
अब जैसे आपकी जितनी भी चौड़ाई है नौ इंच की भी हो सकती है, तो मेरे यहाँ पे ये दस इंच की चौड़ाई है तो मैंने ये चौड़ाई ले ली। अब हम कटिंग का निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पे हम निशान लगाएंगे कटिंग का। तो यहाँ पे देखिए हमें तीन इंच लेना है। लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं बाजू की। अभी तो मैंने इसकी लंबाई अस्तल की है वो छः इंच है, तो छः इंच है, मगर ये कपड़ा है इसके हिसाब से निकलेगी बाजू। तो अभी मैं अस्तल की लंबाई नहीं देख रही हूँ, मैं बस छः इंच पे इसका कटिंग का निशान लगा लूँगी। एक कटिंग का निशान हो जाएगा। इसको थोड़ा हमें गोलाई में कटिंग करना है इस तरीके से। अब यहाँ पे हमारी मोहरी रहेगी, जैसे हमारी मोहरी है बारह इंच, तो हम यहाँ पे रखेंगे आठ इंच। आठ इंच रखने के बाद यहाँ पे हम इस तरीके से इसको काट लेंगे। और यहाँ पे देखिए ये जो कम है तो यहाँ पे टुकड़ा लगा लेंगे। ये कटिंग का जो कपड़ा बचा हुआ है तो ये आ जाएगा यहाँ पे इस तरीके से। तो ये मैंने टुकड़ा लिया है और ये दोनों में लगाना है, ये आगे एक साइड और यहाँ पे भी, तो ये पीछे की साइड आएगा। ये आ गया। अब हमें क्या करना है, इसको हमें जो हमारा एक कपड़ा है उसके ऊपर हमें इसको रखना है। पहले हम इसको बराबर कर लेंगे बीच में डबल करके। और कपड़ा भी ये बहुत कम था, तो अभी देखिए यहाँ पे बराबर होना चाहिए। अब इधर की साइड तो हमें कपड़ा मिल जाएगा इधर की साइड, मगर इधर की साइड हमें दूसरा टुकड़ा लगाना पड़ेगा। तो देखिए मेरा बीच का जो सेंटर है यहाँ पे और अस्तर का जो बीच का सेंटर है इसको भी इस तरीके से रखेंगे बीच वाले को। अब इस तरीके से इसको दोनों को इस तरीके से मिला लेंगे। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा कपड़ा लगेगा और इसको हम इस तरीके से रखेंगे। अब देखना ये है कि ये हमारा बाजू पे आना चाहिए, तो हम इसको ऐसे रख लें। यहाँ पे भी कपड़ा कम है। अब ये टुकड़े बचे हुए हैं, इसको हमें जोड़ना है। अब देखिए टुकड़े हैं वो हम यहाँ पे जोड़ेंगे।
अब ये देखिए यहाँ पे टुकड़े हमें जोड़ने हैं, वो मैं आपको स्टिचिंग बताऊंगी कैसे इसको जोड़ना है और इसको बाजू को कैसे निकालना है। तो अभी मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताती हूँ। पहले हम अस्तर को जोड़ेंगे। अब देखिए सबसे पहले हम अस्तर को जोड़ेंगे। अस्तर की जो बाजू है उसको जोड़ेंगे, इस तरीके से रख लेंगे। तो दोनों साइड हम पीछे की साइड एक टुकड़ा लगाएंगे, ये टुकड़ा पीछे की साइड आएगा। अब देखिए हमने इस तरीके से रखा है, इस तरीके से दोनों साइड ये पीछे की साइड आएगा और इसको देखिए इस तरीके से देख लेंगे बराबर है। अब देखिए कटिंग तो हमारी बराबर है अस्तर की। अब जो साड़ी का कपड़ा है उसकी कटिंग करेंगे। तो पहले क्या करना है, हमें इसमें टुकड़े जोड़ने हैं। अब यहाँ पे पहले हम ये टुकड़ा जोड़ लेंगे। अब देखिए ये हमारा बीच का है, ये फूल है वो बीच में है और यहाँ पे भी बीच में निशान लगा लेंगे। अब ये दोनों निशानों को इस तरीके से मिलाएंगे और ऐसे रखेंगे, दोनों निशान बराबर मिलने चाहिए। अब देखिए अस्तर के बराबर इसकी कटिंग होगी जो साड़ी का कपड़ा है। अब इसी तरीके से दूसरी बाजू तैयार करेंगे।
अब दोनों बाजू की कटिंग करने के बाद इस तरीके से रख लेंगे। अब दोनों बाजू बराबर है और देखिए कितनी आसानी से बाजू निकल आई। और ये जो डिजाइन वाला कपड़ा होता है तो इसी तरीके से हमें ये टुकड़ा लगाना पड़ता है और ये छोटा है इसलिए लगाना पड़ा है। अगर आपकी बाजू का जो डिजाइन है वो सही है तो नहीं लगाना पड़ेगा। अब मैं आपको बाजू लगा के बताती हूँ। अब देखिए यहाँ पे ये हमारा पाइपिंग का कपड़ा है तो इसको भी लगा लेंगे। अब देखिए हमें क्या करना है, ये जो बीच का जो फूल है इसको हमें शोल्डर में जोड़ना है। यहाँ से इसका जो बीच का है ये निशान लगा हुआ है, यहाँ पे हम ये शोल्डर में पहले जोड़ेंगे ये निशान को इस तरीके से। आधा इंच का कपड़ा दबाते हुए हम सिलाई लगाएंगे। अब बाजू लगाने के बाद अब हम अपनी मोरी की फिटिंग करेंगे। अब जैसे हमारी मोरी है बारह इंच की, तो हम यहाँ पे छः इंच पे निशान लगा लेंगे और ये जो फिटिंग की सिलाई है उसमें इस तरीके से जोड़ देंगे। अब देखिए हमारी बाजू लग के तैयार है और ये देखिए टुकड़ा जो हमने जोड़े हैं वो दिखाई भी नहीं दे रहे हैं और ये थोड़ा सा दिखाई दे रहा है बस नीचे की साइड। तो ये टुकड़ा इसलिए लगाया जाता है कि अगर हम चाहें तो इसको ढीला भी कर सकते हैं गुंजाइश के लिए। ये देखिए यहाँ पे अंदर की साइड आ गया है और बाहर की साइड बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है, सिलाई में ही चला गया। तो ये बाजू लग के हमारी पूरी तैयार है और देखिए बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है, है ही नहीं, अंदर की साइड चला गया है, यहाँ पे थोड़ा सा है। अब देखिए हमारी बाजू लग के तैयार है। आशा करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।